दिवाली स्पेशल में बनाएँगे एक ऐसी मिठाई जो सबको बहुत पसंद होती है। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएँगे बहुत ही सुपर टेस्टी और रसीली सी राजभोग मिठाई। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और इसको हमने एकदम फ्रेश छेने से बनाया है, तो इसे आप चार पाँच दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा रसीली और एकदम परफेक्ट जाली आई है इसके अंदर। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और इसे शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। तो बनाना शुरू करते हैं हम अपनी स्पेशल सी मिठाई राजभोग मिठाई। इसको बनाने के लिए मैंने अमूल वाला एक लीटर सादा दूध लिया है और इसको हम गर्म करने के लिए रख देते हैं। और एक उबाल आएगा तब तक ही हमको इसको गर्म करना है। और दूध जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम दो चम्मच विनेगर लेंगे सफ़ेद सिरका और इसमें दो ही चम्मच हम सादा पानी मिलाएँगे और टोटल हम चार चम्मच कर लेंगे और इसको साइड में रख देंगे। दूध हमारा अच्छे से उबल चुका है तो हम इसको पाँच मिनट तक ठंडा होने देंगे लगातार चलाते हुए। मलाई नहीं आनी चाहिए इसके ऊपर। और अब इसके अंदर हमने जो चार चम्मच विनेगर और पानी को मिक्स करके रखा है वो मिलाएँगे तो एक चम्मच हम डालेंगे और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे चम्मच से, बहुत ही हल्के हाथ से। और फिर उसके बाद फिर हम एक चम्मच और डालेंगे। हमको एक साथ सारा नहीं डालना है, एक एक चम्मच डालते जाएँगे और इसको मिलाते जाएँगे। इसी तरह से हम सारा हम चारों चम, चार चम्मच जो बना के रखा वो इसमें मिला देंगे। और जब सारा मिक्स हो जाएगा तो हमारा छेना बनना चालू हो जाएगा। तो इसको हम दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो दो मिनट में देखिए अब पानी अलग हो चुका है छेने से। तो अब इसको हम छान लेते हैं एक सूती कपड़ा रख के। तो प्रेस करते हुए हम इसको अच्छे से सारा पानी निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनेगी और ज़रूर से बनाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये वाली मिठाई कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कीजिएगा। तो हम अच्छे से प्रेस करते हुए इसका सारा पानी निकाल लेंगे। और जब सारा पानी निकल जाएगा तो हम इसको सादे पानी से अच्छे से वॉश करेंगे, क्योंकि इसके अंदर हमने विनेगर मिलाया है तो थोड़ा खट्टापन आ जाता है। तो सादे पानी से धोने से सारा खट्टापन इसका निकल जाएगा। और इसका भी हम सारा पानी प्रेस करते हुए निकाल लेंगे और इसको दो तीन मिनट तक ऐसे ही जाली के ऊपर रखा रहने देंगे। तो ये हमारा परफेक्ट छेना बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको 10 मिनट तक लगातार मैश करेंगे। जितना ज़्यादा आप छेने को अच्छा सा मैश करेंगे उतना ही आपके राजभोग मिठाई टेस्टी बनेगी।
दस मिनट तक हमको लगातार ऐसे ही करना है तो ये बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बन जाएगा। देखिए आप, अब हम चाशनी बनाएंगे। तो ये डेढ़ कप मैंने चीनी ली है इसके अंदर और अब मैं इसमें छः कप पानी डालूंगी। हमको हमेशा चीनी से चार गुना पानी डालना है और चाशनी नहीं बनानी है हमको, शक्कर मेल्ट हो तब तक ही हमको इसको गर्म करना है। तो इसके अंदर मैंने ये छः कप पानी मिलाया है और जब तक शक्कर मेल्ट होगी तब तक हम इसको चलाएंगे। अब ये मैंने तीन इलायची डाली है, आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने खाली इलायची को खोल के डाल दिया है और थोड़े से केसर के लच्छे डाले हैं। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा राजभोग में। तो हमको धीमी आंच के ऊपर बनने देना है इसको, क्योंकि हमको चाशनी नहीं बनानी है। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। तो ये मैंने काजू के छोटे छोटे पीस कर लिए और इसके अंदर हम थोड़ा सा छेना मिला देंगे और थोड़े से केसर के लच्छे। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी मिला सकते हैं। और मैं येलो कलर मिला रही हूँ, ड्राई वाला फूड कलर। और फिर से मैं पाँच मिनट तक इसको अच्छे से मैश करूँगी, जिससे कलर एक जैसा हो जाएगा। और पंद्रह मिनट टोटल हमको इसको मैश करना है छेने को। तो टोटल हमने पंद्रह मिनट तक इसको अच्छे से मैश किया और अब हम इसके सात पेड़े बनाएंगे। मैं इसकी सात राजभोग मिठाई बनाऊंगी, क्योंकि थोड़ी बड़ी साइज़ की बनाऊंगी तो, तो मैंने बराबर सात पेड़े कर लिए। अब हम हथेली से हल्के हाथ से प्रेस करते हुए थोड़ा सा इसको फैला लेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करना है हमको। और इसके अंदर हम थोड़ी सी स्टफिंग मिला देंगे, ज़्यादा नहीं मिलानी, थोड़ी मिलानी है। और फिर हम चारों तरफ से इसको अच्छे से पैक कर लेंगे। और फिर बहुत ही हल्के हाथ से हम इसको रोल करते हुए एकदम गोल गोल राजभोग का शेप दे देंगे। कोई क्रैक्स नहीं रहना चाहिए इसके ऊपर। बहुत ही आप हल्के हाथ से करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से स्मूथ सा बन जाएगा। तो ऐसे ही हम सारी बना लेते हैं मिठाई। तो सारे बॉल्स बन के तैयार हो गए और चाशनी भी हमारी बॉईल होने लगी। चाशनी हमको परफेक्ट नहीं बनानी, बस बॉईल करना है। और इसके अंदर हम ये जो राजभोग की हमने बॉल्स बना के रखी वो डाल देते हैं।
और अब इसको हम पंद्रह मिनट के लिए तेज़ आंच के ऊपर ढक के पकने देंगे। तो पंद्रह मिनट तक हमको तेज़ आंच ही रखनी है, धीमी आंच बिल्कुल भी नहीं करनी है। और दस मिनट के बाद आप इसको चाशनी को चेक कर लीजिए। अगर चाशनी थोड़ी गाढ़ी हो जाती तो आप इसमें सादा पानी थोड़ा सा एक चम्मच मिला दीजिए, लेकिन अगर आप इसी नाप से बनाएंगे तो चाशनी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो पंद्रह मिनट के बाद देखिए आप बहुत ही अच्छे से बन चुके हैं हमारे राजभोग और काफ़ी फूल के बड़े भी हो गए हैं ये। तो बन चुके हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं। तो पंद्रह से सत्रह मिनट का टाइम लगा इसको। तो बन के रेडी हो गई हमारी बहुत ही सुपर टेस्टी और एकदम डिलीशियस सी सबकी फेवरेट मिठाई दिवाली स्पेशल राजभोग मिठाई। पूरी रेसिपी देखने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल मार्केट स्टाइल में बनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Happy Diwali all of you.